पिछला लेक्चर जो हमारा हुआ था उस लेक्चर में हमने स्विच केस के बारे में बात की थी। जैसे कल से तो डेटा structure हम शुरू करेंगे, वीक में तीन दिन डेटा structure, तीन दिन सी का क्लास होगा। तो कल से हमें डेटा structure शुरू करना है। उसके लिए आज एक टॉपिक है c language का, उसे मैं कवर कराना चाहता हूँ और उस टॉपिक को कवर करेंगे पहले तो, और उस टॉपिक का नाम है structure. ये क्या है structure, इसको डिटेल में अच्छे से समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मतलब ये structure एक ऐसा टॉपिक है कि मैं आपको बताता हूं कि आप C प्लस प्लस सीखोगे तो भी काम आएगा, जावा सीखोगे तो भी काम आएगा। कोई भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की शुरुआत structure से होती है c language में। आप डायरेक्टली C प्लस प्लस में structure के बाद क्लासेस नाम की कंसेप्ट को सीखते हो, लेकिन शुरुआत तो यहीं से होती है। इसी के बारे में हमें बात करनी है। आपको डेटा टाइप्स तो पता होंगे कि जैसे इंट है, कैर है, float है, अलग-अलग डेटा टाइप्स होते हैं। जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ इंट होता है, कैर होता है, float होता है, और ऐसे कई डेटा टाइप्स हैं, डबल है, लॉन्ग है, बुलियन है, और भी डेटा टाइप्स हैं। ये जो डेटा टाइप्स हैं ये पहले से बनाए गए डेटा टाइप्स हैं। मतलब जब c language बनाई जा रही थी तब इन डेटा टाइप्स को बनाया जा रहा था, इंट को भी, कैर को भी, float को भी, वो भी जितने भी है। इसीलिए तो इन्हें predefined data types कहा जाता है, क्योंकि ये डेटा टाइप्स पहले से डिफाइंड किए जा चुके हैं जब c language बनाई जा रही थी उस समय। मतलब जब आप कोई भी प्रोग्राम शुरू करते हो तो अगर आपने लिखा मेन, प्रोग्राम को स्टार्ट किया, यदि आपने लिख दिया इंट एक्स, तो इसका ये मतलब है एक मेमोरी बनेगी जिसका नाम होगा एक्स और ये मेमोरी होगी इंट टाइप की। तो एक ये चीज आपको समझनी है। उसके बाद देखो मैं क्या बोलता हूं यहाँ पे, एक मेमोरी और बनानी है। अगर मैंने लिख दिया कैर वाई, इसका ये मतलब है कि एक मेमोरी और बनेगी जिसका नाम वाई होगा, जो कैर टाइप की होगी। ये सब कैसे पता चल रहा है हमें? हमें इसको देख के, ये डेटा टाइप है, मतलब किस टाइप का डेटा इसमें रखना है। ये ये मेमोरीज सारी रैम के अंदर बनती है। पहली भी बनी, दूसरी भी बनी, हो सकता है आप और float टाइप का भी ब्लॉक बनाओ। अब बात आती इसमें रखने की। आपको इसका टाइप देख के पता चल जा रहा है इसमें रखना क्या है। मुझे तो इसमें इसको देख के पता चल जा रहा है कि इसमें मैं फाइव रख सकता हूँ।
क्यों? क्योंकि ये इंट टाइप की है, इसलिए मैं इसमें कैरेक्टर्स नहीं रख सकता, मैं इसमें डेसिमल वाले नंबर्स भी नहीं रख सकता, क्योंकि ये इंट टाइप की मेमोरी है एक्स। और ये वाई कौन से टाइप की है? कैर है, मतलब इसमें मैं कैरेक्टर रखूंगा, y is equal to कोई भी कैरेक्टर। जब कैरेक्टर रखा जाता है तो सिंगल कोट लगाया जाता है, डायरेक्ट आप रख नहीं सकते, नहीं तो एरर आएगी। ये एक रूल है, यहाँ भी ये भी ठीक है। चलो अब इसके बाद बात आती है कि ये तो डेटा टाइप, चलो डेटा रखने का तरीका भी आपको बता दिया। मान लेते हैं और डेटा टाइप आप यूज करना चाहते हो। मैं यहाँ लिख देता हूँ मनोज और लिख देता हूँ जेड, एक और मेमोरी बनाना चाहता हूँ। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। इसलिए गलत है, जब आप पहली लाइन लिखे थे तो इंट का मीनिंग ढूंढने कंपाइलर लाइब्रेरी फाइल में गया और उसने एक मेमोरी बनाई, समझ गया क्या होता है, और एक्स नाम की। कैर वाई जब आपने लिखा तो कैर का मीनिंग ढूंढने लाइब्रेरी फाइल में गया और समझ गया कैर का मतलब क्या है, क्योंकि पहले से बताया हुआ है, उसने वैसी मेमोरी बनाई। वो मनोज का भी मीनिंग ढूंढने गया, लेकिन वहां मनोज के बारे में किसी ने नहीं बताया था। मतलब C language अगर डेनिस रिची ने बनाई थी, उन्होंने भी मनोज के बारे में नहीं बताया था। अगर वो मनोज के बारे में बताए होते तो एरर नहीं आती। एरर आने का रीज़न ये है कि उन्होंने मनोज के बारे में बताया ही नहीं, तो ये प्रॉब्लम है। इसीलिए ऐसी कोई मेमोरी नहीं बनेगी जेड नाम की जो मनोज टाइप की होगी। मनोज टाइप मतलब कौन सा टाइप पता नहीं, कैर मतलब कैरेक्टर रखो, इंट मतलब नंबर्स रखो, float मतलब डेसिमल वाले नंबर रखो, मनोज मतलब क्या रखो, ऐसा तो कोई टाइप ही नहीं था, तो ऐसा नहीं है। तो ये मीनिंग ढूंढने भी जाएगा तो एरर दे देगा। लेकिन एक फैसिलिटी C language हमें देती है कि आप डेटा टाइप खुद भी बना सकते हो। अगर उन्होंने नहीं बनाई 1970 1980 में, तो आप 2023 में आप बना सकते हो, कभी भी बना सकते हो आप। तो आप खुद भी डेटा टाइप क्रिएट कर सकते हो। डेटा टाइप तो पहले से बने हुए हैं मैं मानता हूं, लेकिन आप खुद भी बना सकते हो। आप बोलोगे मुझे मनोज के बारे में बताना है, देखो फंक्शन अलग था जो मैंने पढ़ाया था, उसके आगे दो ब्रैकेट्स आते हैं, ये फंक्शन है। फंक्शन को कॉल करने के लिए इधर भी देखो ब्रैकेट लगाना पड़ता था। मनोज नाम का फंक्शन कॉल हुआ, इसके अंदर की लाइन चल गई, लेकिन मैं फंक्शन नहीं बना रहा हूं, मैं ब्रैकेट्स यहाँ से हटा देता हूं। यहाँ पे मैं डेटा टाइप बनाना चाहता हूं, मैं एक यूजर हूं, मैं एक डेटा टाइप को यहाँ डिफाइन करना चाहता हूं, तो ब्रैकेट्स नहीं आएंगे।
अब मनोज का मतलब क्या मैं बोल देता हूँ, int A char B float C, मान लेते हैं आपने ऐसा लिख दिया। हो सकता है दो ही मेंबर्स आपने बनाए होते, एक दो, हो सकता है तीन बना बना दिया आपने, चार बना सकते थे, दस मेंबर्स बना सकते थे, सौ बना सकते थे, तो आपकी चॉइस है। अब इसके बाद हो सकता है एक ही बनाते। तो कंपाइलर जब पढ़ेगा मनोज तो इसका मीनिंग ढूँढने पहले प्रोग्राम में आता है, नहीं मिलता है तो लाइब्रेरी फाइल में जाता है और एरर देता है। मिल गया उसे प्रोग्राम में ही, मनोज का मतलब है int a char b float c, ये मनोज का मतलब है। तो एक मेमोरी जब बनेगी z नाम की, तो उसमें a बनेगा, उसमें b बनेगा, उसमें c बनेगा, एक इंट टाइप का बनेगा, एक कैर टाइप का बनेगा और एक float टाइप का बनेगा। और ये पूरा का पूरा जो ब्लॉक है वो मनोज टाइप का है। वैसे इंट होता है फोर बाइट का, float होता है वन बाइट का, सॉरी कैर होता है वन बाइट का, float होता है फोर। मतलब मनोज जो है वो नाइन बाइट का data type है ना, चार चार आठ और एक नौ। तो अगर आपसे कोई पूछे मनोज कितने बाइट का data type है, तो आप बोल सकते हो नौ बाइट का। अगर आपसे कोई पूछे इंट कितने बाइट का है, तो आप बोलोगे चार, कैर वन, float फोर, लेकिन मनोज नाइन, आप ऐसा लिखोगे। लेकिन एक बात और है, अगर मैं फिर से लिख दूं मनोज डब्ल्यू, तो फिर से एक मेमोरी रैम में बनेगी डब्ल्यू नाम की, उसमें भी तीन ब्लॉक्स होंगे ए बी सी, उसमें भी इंट होगा, कैर होगा, float होगा, ऐसे ब्लॉक्स होंगे, देख लो। और ये जो ब्लॉक्स होंगे ना फोर वन फोर नाइन, कौन से टाइप के हैं? मनोज टाइप के हैं। तो जब आप इंट लिखोगे तो ऐसा बनेगा, कैर लिखोगे तो ऐसा बनेगा, मनोज लिखोगे तो ऐसा बनेगा, मनोज लिखोगे तो ऐसा। ये आपने बनाया हुआ data type है। तो आप ना छोटे छोटे डेटा टाइप्स को मिला के एक नया data type बना सकते हो, ये फैसिलिटी आपके पास है। अलग अलग data type जैसे इंट, कैर, float, तीनों अलग अलग है, अलग अलग data type को कंबाइन करके एक नया data type बना सकते हो। आपको क्या अलग से data type बनाना नहीं आता, आप खाली दूसरे data type जो पहले से बने उनको मिला के एक नया बना दे रहे हो, बोल रहे हो मैंने बनाया। तो ये जो है ना डिफरेंट data type के कलेक्शन को आप कर रहे हो, मतलब आप डिफरेंट data type को कंबाइन कर रहे हो, कलेक्ट कर रहे हो, इंट, कैर, float वगैरह जो भी दिख रहा है। तो ये जो है, लेकिन आपको अगर ऐसे data type बनाना है तो C programming में एक रूल है कि आपको ना यहाँ struct keyword लगाना पड़ेगा और यहाँ सेमी कोलन देना पड़ेगा।
और जब जब उसको बनाओगे तब तब हर बार स्ट्रक्ट लिखना पड़ेगा, ये रूल है। कर लिया रूल को फॉलो, बस यही है structure और कुछ नहीं है। लेकिन बात ये आती रखेंगे कैसे? जेड में रखना चाहते हो क्या इंट ए में, तो आप a is equal to five नहीं लिख पाओगे, एरर आएगी। फाइव कहाँ पे है, कहाँ पे है? यहाँ पे भी ए है, यहाँ पे भी ए है, फाइव कहाँ रखे? इसीलिए ये गलत है, आपको लिखना पड़ेगा ये जो जेड नाम की मेमोरी बनी है ना, उसके अंदर जो ए है उसमें फाइव रखा जाए, डॉट लगाना पड़ता है। ये जो जेड नाम की मेमोरी है ना, उसके पास जो बी है ना, कैर टाइप का है, उसमें टी रखा जाए तो टी इधर आएगा, ऐसे करके। हाँ, लेकिन अगर आपने लिख दिया डब्ल्यू के ए में ट्वेंटी वन रखो तो इधर ट्वेंटी वन आएगा, इधर नहीं। तो आप ना डॉट लगा के members को एक्सेस कर सकते हो, डॉट लगा के उस मेमोरी का नाम डॉट ये। तो एक चीज नोटिस करो ना, structure क्या, collection of different data type, अलग-अलग डेटा टाइप के कलेक्शन को। मैं जब एरे पढ़ा रहा था तो मैंने आपसे एक बात बोली थी कि array is a collection of same data type, लेकिन structure is a collection of different data type. ये है structure. We can create user defined, I am a user and I am defining the data type. मतलब डेटा टाइप के कितने टाइप्स बताया मैंने अभी? दो, तीन नहीं दो बताया। एक predefined data type और एक यूजर डिफाइंड, जो पहले से डिफाइंड है, इंट, कैर, float वगैरह सारे, वो है प्री डिफाइंड। और आप जो डिफाइन करोगे user defined data type, वो या तो structure की मदद से करोगे या तो union. union भी पढ़ना है, C language में union भी होता है, पढ़ेंगे बाद में। तो we can create user defined data type with the help of structure. Structure is a collection of different data type. ये पॉइंट है। एक बात बताता हूँ, C प्लस प्लस में भी सेम है, सेम सब कुछ, बस C प्लस प्लस वाले बोलते हैं फिर से क्यों लिख रहे हो, डिफाइन करते समय लिखे ना, फिर से मत लिखो, तो उसमें सिर्फ मनोज लिखोगे तो भी चलेगा। लेकिन C प्लस प्लस का रूल है ना, हम C में क्यों फॉलो करें उसे, एरर आ जाएगी। बस यही है। लेकिन मनोज नाम क्यों रखा मैंने, नहीं रखना चाहिए था, स्टूडेंट ही रख दिया होता और बोल दिया होता स्टूडेंट का मतलब होता है int roll number, char name.
फ्लोट परसेंटेज ऐसे लिख दिया होता, बात खत्म हो गई होती। क्या जरूरत है मुझे मनोज रखने का नाम, क्या जरूरत है एबीसी। थोड़ा रिलेटेड लगे तो अच्छा भी लगे, ऐसा जरूरी नहीं, आप तो कुछ भी ले सकते हो, मैं तो एक बात बता रहा हूँ, तो ऐसा कुछ भी इससे प्रॉब्लम नहीं। मैं आपको एक एग्जांपल अभी बताऊंगा तो मुझे लगता है आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ये structure बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, बहुत सारे बच्चों को ये चीज़ें समझ में नहीं आती, और ये समझ गए तो आपका आगे का रास्ता बड़ा आसान हो जाता है आईटी का। सी प्लस प्लस में भी काम आएगा, जावा में काम आएगा। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग तो पूरी structure मतलब क्लास पे ही डिपेंडेंट है, ये नहीं आया तो कभी प्रोग्रामिंग आप नहीं कर पाओगे, ये भी मैं बोल सकता हूँ। structure अगर नहीं आया तो कुछ नहीं आएगा, ये भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है। अभी तक हम जो चीज़ें सीख रहे थे वो लॉजिकल प्रोग्राम्स थे, उसको सॉल्व करना। यहाँ पे प्रोग्राम्स वगैरह अलग तरीके के, यहाँ पे हमें दिमाग नहीं लगाना, कंसेप्ट को समझना है। तो सी प्लस प्लस पूरी ऐसी लैंग्वेज है जिसमें ना हमें कंसेप्ट्स को समझना पड़ता है, दिमाग नहीं लगाना पूरे सी प्लस प्लस में, समझना है। दिमाग लगाना मतलब कोई मैं बोल रहा हूँ मैथ्स है, इसको कैसे सॉल्व करें, तो आप सोच रहे हो। यहाँ पे कंसेप्ट्स हैं उनको समझना है पूरा। इसको मैं उस यहीं पे रख रहा हूँ, structure डॉट सी। सी का प्रोग्राम है तो एक्सटेंशन तो सी देना ही पड़ेगा। अब मैं लिखूंगा मेन मेरा जहां से मेरा प्रोग्राम स्टार्ट होता है। हाँ। ये तो मेरा कोड कॉमन है, मैंने लिख लिया। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ स्ट्रक्ट। स्ट्रक्ट लिखने के बाद मैं लिख देता हूँ स्टूडेंट। स्मॉल कैपिटल आपका जैसा मन करे वो लिखो, मैं तो कैपिटल में स्टूडेंट लिख रहा हूँ तो ज़रूरी थोड़ी है कैपिटल में ही लिखना पड़ेगा। अच्छा स्मॉल में ही रहने देता हूँ, हर जगह फिर कैपिटल मुझे यूज करना पड़ता। अपने आप यहाँ पे सेमी कोलन आ गया, नोटिस करो, और किसी सॉफ्टवेयर में अपने आप नहीं आता। तो आप ना पूरा प्रोग्राम बना लेते हो, एरर आती है आपको समझता ही नहीं एरर क्या है, वो बताता ही नहीं कि सेमी कोलन मिसिंग है, इसीलिए आपको पता नहीं चलता और आप बहुत सारी गलतियां कर जाते हो, पूरे सही प्रोग्राम को गलत बना देते हो। मैंने देखा है ऐसे बच्चों को भी, प्रैक्टिकल एग्जाम के समय भी देखता था कॉलेज में, पूरा प्रोग्राम सही होता था, एक छोटी सी मिस्टेक होती थी जिसकी वजह से प्रोग्राम रन नहीं होता था, तो वो आगे के आधे घंटे में पूरा प्रोग्राम ही बदल डालते थे, उनको ही याद नहीं रहता था मैं क्या पढ़ के आया था, आधे घंटे बाद ऐसा चेंज करते थे वो। फिर बोल दिया जाए कि आपने मान लो सेमी कोलन मिस किया था वहां पे, तो भी पहले वाला याद नहीं आता, इतने कंफ्यूज हो जाते हैं, होता है ऐसा। तो ये चीज है। यहाँ पे इंट रोल लिख दूं क्या, रोल।
रोल नंबर, बहुत सारे लोग रोल नंबर ऐसा लिखते हैं। मैंने बहुत बार समझाया स्पेस मत दिया करो। आप यही तो गलती करते हो, आप ये अंडरस्कोर दे दो, ये पूरा का पूरा एक वर्ड होना चाहिए, दो वर्ड में कभी मेमोरी का नाम हो ही नहीं सकता। तो ये गलतियाँ करते हैं बच्चे, फिर उन्हें समझता नहीं एरर क्या। Int roll, float percentage int marks, मुझे आप लोगों से जानना है कैर एरे पता है एरे? हाँ अच्छा बताना, कैर नेम और ब्रैकेट में टेन लिख देता हूँ। कोई मुझे बता सकता है अगर मैं इसे, रुको, struct स्टूडेंट एस वन है जगह, इधर आ जाओ, यहाँ पे है जगह। आज लेट हो गए मेरे से भी ज्यादा, हाँ क्योंकि मैंने बहुत इंपॉर्टेंट चीज अभी बता दी इतनी देर में। मैं लेट हो जाऊँ चल जाएगा, आप लोग मत हो, आपका जो ये मिस हो जाएगा वो प्रॉब्लम है ना। अभी देखो इसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा है एस वन, मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ कि एस वन एक ब्लॉक बनेगा, कौन से टाइप का है ये? struct स्टूडेंट। अब स्टूडेंट मत बोलो, struct भी लग चुका है ना, तो struct स्टूडेंट टाइप का ब्लॉक कितने बाइट का होगा ये सवाल है मेरा, ये वाला ब्लॉक। तुम भी बहुत लेट हो गए, तुम सवा आठ की जगह साढ़े आठ आते थे, पौने नौ क्रॉस कर चुके हो। मुझे लगता है अगले हफ्ते तक तुम नौ तक आओगे, फिर उसके अगले हफ्ते तक सवा नौ तक। तो बोलो चलो जल्दी। हाँ थर्टीन बाइट का ब्लॉक है अगर आपका ऐसा कहना है ये। और कोई क्या लगता है कितने बाइट का ब्लॉक है ये? इसके अंदर तो अभी बनाने हैं मुझे, तो ये गलत जवाब है अगर आप थर्टीन जवाब देते हो, मैं खुद ही गिनूँगा। इंट ये होता है फोर बाइट का, क्या नाम है? रोल। एक है परसेंटेज, ये भी होता है फोर बाइट का। एक है मार्क्स, ये भी होता है फोर बाइट का। और नेम, ये तो पूरा एरे है, दस ब्लॉक्स है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। ये है, इसका नाम है नेम, और ये है कैर टाइप का, लेकिन एक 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 ऐसे करते हुए ये दस ब्लॉक है, मतलब दस बाइट। चार चार आठ चार बारह और दस बाईस, ट्वेंटी टू बाइट का ब्लॉक है ये।
ये एरे है, एरे मैंने पढ़ाया है इसीलिए अभी बता पा रहा हूं आपसे। ये है 22 बाइट का ब्लॉक, खुद देख लो। आप कंप्यूटर से भी पूछ सकते हो कि मुझे जानना है कि ये बाइट कित, ये जो है कितने बाइट का है एस वन। तो आप ना एक साइज ऑफ operator बोलते हैं, होता है परसेंट डी लिखा कॉमा, ये देखो साइज ऑफ, इसका देखो कलर भी चेंज हो गया, इसके आगे दो ब्रैकेट्स लगाना पड़ता है जब किसकी साइज जाननी है वो बताने के लिए। साइज ऑफ एस वन, ये देख सकते हो आप लोग। तो यहाँ पे प्रिंट होगा साइज, देख लेते हैं क्या है यहाँ पे कंप्यूटर के हिसाब से क्या है। तो इसको रन कराने के लिए, हाँ हो रहा है रन, आएगा 24 आ रहा है। 24 क्या होता है कि इसकी साइज अभी जैसे हमने देखी, ये तो चार है, चार आठ, चार बारह, दस बाईस है। कंप्यूटर के हिसाब से इसने 24 बताई हुई है। अगर मैं इसको नहीं लिखूं तो देखते हैं कितनी बताता है ये। अभी हमें एक आइडिया आ जाएगी पर्सनल हर एक ब्लॉक की साइज क्या है। हम्म, इसे मैंने कंपाइल एंड रन किया है। 12, ये तो ठीक है, 12 बता रहा है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। इसको इसने कितना बता दिया, 12, इसको भी 12 बताया। अगर सिर्फ एक ही बनाता तो, तो ये कंप्यूटर अपने हिसाब से वो सेट करता है, लेकिन 22 वो करेक्ट है। अभी देख लेते हैं क्या है, ये तो 1 बाइट का है, आप लोग 13 जवाब दे रहे थे, ये 16 बता दे रहा है, मतलब इसने इसको कैर को as a 4 byte treat कर लिया है यहाँ पे, फिर भी नहीं आएगा सही। अगर ये एक 4 बाइट का दिखा रहा है, आपने यहाँ 5 बोल दिया मान लेते हैं, अभी रन कराते हैं, फोर फोर बाइट के 5 ब्लॉक, यही 20 हो गए और वो 12, ये 20 टोटल बता रहा है, तो ये आगे पीछे बता देता है ऐसे 12, और अभी बोल रहा है 8 बाइट, तो वो कैर को अपने हिसाब से सेट कर ले रहा है जैसी उसकी रिक्वायरमेंट होगी, जाने दो। आप इतना ध्यान रखना कि ये 22 बाइट का ब्लॉक है, 4 4। अभी ये टर्बो C होता तो सही बताता। इसके बाद देखो आगे चलते हैं, टर्बो C पे चेक करना करेक्ट आएगा।
मतलब याद रखना, आपको जब मन करे साइज ऑफ यहाँ लिख दो इंट, मुझे इंट की साइज पता करनी कितनी होती है, तुरंत ये बता देगा इंट की साइज। ये यहाँ से पता कर सकते हो, अपने कंप्यूटर से पूछ सकते हो, आप साइज बता दो इंट की क्या होती है, तो वो बता देगा आपको। ये एस वन का कोई संबंध ही नहीं, आपने ब्रैकेट में इंट लिखा हुआ, इसलिए आप इंट से भी पूछ सकते हो। दिखा देता हूँ, ये देखो फोर बता रहा, कैर वन बताएगा, इसकी भी यहाँ से पूछ सकते हो। जाने दो, अभी तो हमें साइज नहीं पूछनी है, बस एक तरीका बता दिया। स्क्रीन पे ना मैं एक पहला मैसेज देना चाहता हूँ, प्रिंटफ एंटर रोल नंबर, अपना रोल नंबर, सामने वाले को क्या दिखना चाहिए, उसे तो कुछ भी दिखा दो, रोल लिख दो, रोल्स लिख दो, कुछ भी लिख दो, रोल नंबर जो भी मन करे। ये तो स्क्रीन पे दिखाने वाला मैसेज है प्रिंटफ के अंदर, ये कुछ भी हेलो भी हो सकता है, लेकिन मैं लिखना चाहता हूँ enter roll number comma percentage comma marks, आप मार्क्स भी बताओ, एंड योर नेम। बस इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो दिख जाएगा ये मैसेज, लेकिन यूजर एंटर करवा नहीं पाएगा क्योंकि आपने स्कैनएफ लिखा, बिना स्कैनएफ लिखे आप कीबोर्ड से कुछ भी एंटर नहीं करा सकते, तो मुझे स्कैनएफ लिखना पड़ेगा। मैं लिखता हूं स्कैनएफ और यूजर जो भी चाहे वो एंटर करा सकता है, परसेंट डी, क्योंकि सबसे पहले आप क्या एंटर करवाना चाहते हो, रोल नंबर, उसके बाद क्या है, फ्लोट है, परसेंट एफ, उसके बाद क्या एंटर कराना चाहते हो, परसेंट डी, उसके बाद परसेंट एस यूज करूंगा मैं। स्ट्रिंग है, जब आपको ना किसी वर्ड को स्टोर कराना होता है ना, परसेंट एस लिखते हैं। मुझे ये वाला टाइप लेना नहीं चाहिए था, मैंने आप लोगों को स्ट्रिंग पढ़ाया नहीं है, लेकिन चलो लिख दिया है, कुछ तो समझ में आ जाएगा। जब कैरेक्टर एरे रहे ना, मतलब बहुत सारे कैरेक्टर्स रखने के लिए ज्यादा ब्लॉक्स बन जाए, उसको वर्ड रख सकते हो फिर तो। तो आप ऐसे टाइम पे परसेंट एस स्ट्रिंग यूज करो। स्ट्रिंग का मतलब होता है सेट ऑफ कैरेक्टर्स, बहुत सारे कैरेक्टर्स का कलेक्शन मतलब स्ट्रिंग, परसेंट एस। मैं चाहता तो ये लिखता ही नहीं, नहीं लिखूंगा अगली बार से। लिख दिया कि कभी पढ़ाते समय अगर फ्यूचर में यूज कर लिया आपको समझेगा ही नहीं क्या, इसके लिए अभी मैंने लिख लिया। कॉमा क्या लिखूं, एंड परसेंट एस वन के रोल में रख दिया जाए, कॉमा एस वन के कहां पे रखूं, बोलो जल्दी, पी ई आर में रख दिया जाए, कॉमा। हाँ लेकिन एंड परसेंट क्यों नहीं लगा रहा हूं मैं, हाँ एस वन के अब कहां पे, तीसरा मार्क्स में, कॉमा।
हाँ सही बोल रहे हो। उसके बाद कॉमा एस वन के नेम में। हाँ ये समझना। बस रूल ये है कि परसेंट एस जब यूज करते हैं तो एंड परसेंट नहीं लगाते। पूरे C language में एक ही बार ऐसा आपको सुनने में आ रहा है कि परसेंट एस जब आप यूज करोगे, किसी वर्ड को रखने की कोशिश करोगे, तो स्कैनएफ के अंदर एंड परसेंट नहीं लिखा जाता। आप अभी नहीं बोल दिया तो इंट में नहीं मत लिखना, ऐसा नहीं बोल रहा हूं मैं, वहां लिखना ही पड़ेगा, float में लिखना पड़ेगा, हर जगह लिखना, यहां तक कि कैरेक्टर में भी लिखना पड़ेगा। मैं कैरेक्टर एरे की बात कर रहा हूं, कैरेक्टर एरे सुन लो सब लोग, कैरेक्टर एरे में नहीं लिखना पड़ता। This is the character array. अगर मैंने लिखा होता सिर्फ कैर, मतलब एक सिंगल ब्लॉक वन बाइट वाला, तो आपको यहाँ परसेंट सी लिखना पड़ता और यहाँ पे एंड परसेंट लिखना पड़ता। याद रखो परसेंट सी कब लिखना पड़ता। चलो एंटर भी हो गया होगा, रन करा के भी देखेंगे। रन कराने के बाद पता चलेगा क्या हम चार चीजें एंटर करा पा रहे हैं या नहीं। आप ऐसा भी बोल सकते थे, enter roll number scanf, enter percentage scanf, enter marks scanf, enter your name scanf, अलग अलग कर सकते थे। मैंने एक में ही कर दिया, लाइंस भी बच जाएंगी। हाँ तो रोल नंबर है मेरा 56, परसेंटेज है मेरे 68.99, आ, उसके बाद मार्क्स मिले हुए हैं मुझे 421। उसके बाद है नेम है मेरा अजय, बस। हाँ मैं सब कुछ एंटर करवा पाया और प्रोग्राम खत्म हो गया। मुझे इस बात का प्रूफ चाहिए कि जो भी मैंने एंटर करवाया वो सच में उसी मेमोरी में स्टोर हुआ, तो क्या करूं? मुझे इस बात का प्रूफ चाहिए जो भी मैंने एंटर किया वो उसी मेमोरीज में स्टोर हुआ एस वन के अंदर। इस बात के लिए क्या करूं तुम बता सकती हो? क्या करना चाहिए मुझे? मुझे इस बात का प्रूफ चाहिए कि जो भी मैंने एंटर कराया वो एस वन में ही गया। पीछे हाँ तुम तीनों, क्या लगता है? मुझे इस बात का प्रूफ चाहिए, तुम बता सकती हो? तुम तीनों कैसे प्रूफ मिलेगा मुझे कि एस वन में ही गया? यहाँ पे एस वन को प्रिंट करा दो, प्रूफ मिल जाएगा। एस वन में रख रहे हो, एस वन को प्रिंट कराओ, अगर उसके अंदर नहीं हुआ तो नहीं प्रिंट गया। क्या जा रहा है? प्रिंट करा के देख लो ना, प्रूफ चाहिए ना आपको, ले लो प्रूफ, कर देते हैं एक बार प्रिंट।
प्रिंटफ, उसके बाद क्या करना है जानते हो आप? परसेंट डी इधर भी वही लिखना पड़ेगा, परसेंट एफ इधर भी वही, परसेंट डी परसेंट एस। हाँ बस अब प्रिंट कराना ना तो एंड परसेंट नहीं लगाते। एस वन के रोल को कराना और क्या कराना है, एस वन के परसेंटेज को कराना है और क्या कराना है, एस वन के मार्क्स को कराना है और क्या कराना है, एस वन के नेम को कराना है। बस ऐसा ही है क्या? रन करके देख लेते हैं एक बार, अभी पता चल जाएगा। कुछ अलग नहीं है। देखते हैं इसको रन करा के। रोल नंबर है मेरा थर्टी फोर, परसेंटेज है नाइन्टी वन पॉइंट थ्री फोर, उसके बाद क्या है, मार्क्स है फाइव थर्टी एट, उसके बाद है नाम है अतुल। हाँ सही है, मैंने जैसे ही एंटर दबाया वो प्रिंट हो गया तीनों, क्योंकि मैंने प्रिंटफ के अंदर तीनों को प्रिंट कराने की बात की थी और स्पेस भी दिया था। तो thirty four, ninety one point three three nine and five three eight Atul, देख सकते हो। ये डेसिमल के बाद बहुत सारे डिजिट्स ले लेता है। तो जैसे उस दिन मैंने बोला था कि डॉट टू अगर मैं लिखूं, अरे यहाँ नहीं, प्रिंट कराते समय डॉट टू, और अभी एक बार रन कराता हूँ, देखते हैं क्या होता है। इसको रन करा के देखेंगे, अभी पता चल जाएगा। रोल नंबर है ट्वेंटी टू, परसेंटेज है sixty six point one two, marks है मेरे, जैसे मैं बोल देता हूँ सेवन सिक्सटी फाइव, और नेम है अमित। तो आप नोटिस करोगे तो सिर्फ मुझे अब डेसिमल के बाद सिर्फ दो डिजिट दिखाई दे रहे हैं, नहीं तो हमेशा ना आप फ्लोट को प्रिंट कराओगे ना पांच छह डिजिट्स दिखाई देते हैं हमेशा, तो राउंड ऑफ हो जाता है। आपने बोल दिया डॉट टू, मतलब डॉट के बाद दो डिजिट्स दिखाई देने के लिए डॉट टू लिखते हैं, डॉट के बाद तीन डिजिट दिखाई देने के लिए डॉट थ्री लिखते हैं। तो ये आप तय करो आपको कितना चाहिए। ये एक और चीज है, वो उस दिन किसी ने पूछा भी था, मैंने बोला था बाद में, मेरे को अभी याद आया। तो और वैसे भी स्टूडेंट्स करते हैं कभी-कभी मुझे मैसेज कि ये प्रोग्राम बताओ, वो प्रोग्राम बताओ, वो प्रोग्राम बताओ। धीरे-धीरे हम सारी चीज़ें कवर कर लेंगे, वही प्रोग्राम आपको समझ में आ जाएगा, थोड़ा रुक जाओ। हर एक के प्रोग्राम को सॉल्व कराना भी मेरे लिए मुश्किल होता है और फिर हमारे टॉपिक्स मिस हो जाते हैं, हम इसी में चलते रहते हैं, फिर टॉपिक कवर ही नहीं होते। इसके लिए ज़रूरी है। एक, एक और बात, रुको।
मुझे ना एक बुक की इंफॉर्मेशन स्टोर करानी है, बुक। आप सोचो ना, एक स्टूडेंट की पूरी इंफॉर्मेशन हमने एक जगह रख दी, उसका रोल नंबर, उसका नाम, उसके मार्क्स एक जगह। वैसे ही एक और स्टूडेंट बना सकता था, struct स्टूडेंट एस टू, उसमें भी रखवा देता, struct स्टूडेंट एस थ्री, उसमें भी उसकी इंफॉर्मेशन। ऐसे करके मैं बहुत सारे ब्लॉक्स बनाता, अलग-अलग स्टूडेंट की पूरी इंफॉर्मेशन एक जगह पे ऑर्गेनाइज करके रखता। इसको डेटा structure बोलते हैं। structure ही यूज कर रहे हो आप और डेटा को ऑर्गेनाइज करके अच्छी तरीके से इफिशिएंट मैनर में एक जगह पे रखना ही डेटा structure है। ये हमें पढ़ना है अपने अगले लेक्चर में। तो एक ये चीज़ है, सी वालों को नहीं आना है कल, सिर्फ जो प्लेसमेंट वाले वो आएंगे, कुछ सी वाले भी बच्चे हैं। अभी देखो इसके बाद ये c language, हाँ अभी मैं ना structure डॉट सी अभी रन करता हूँ। मेन से प्रोग्राम शुरू होगा तो मैं मेन लिखूंगा, मैं यहाँ पे गेट सी एच भी लिखूंगा, कहाँ गया लिखा, और इसके बाद मैं लिखूंगा struct बुक, बी कैपिटल कर दिया, जरूरी नहीं था। हाँ सही बोल रहे हो, struct की स्पेलिंग गलत है, नहीं तो उसका कलर बदल गया होता, कलर नहीं बदला। टोटल 32 कीवर्ड्स हैं, टोटल 32 टाइम्स कलर बदलेगा। फॉर भी कीवर्ड है c language में, इफ भी कीवर्ड है, एल्स भी कीवर्ड है, ब्रेक भी कीवर्ड है, कंटिन्यू भी कीवर्ड है, उसके बाद रिटर्न भी कीवर्ड है। डेटा टाइप जो आता है इंट कैर फ्लोट, ये कीवर्ड भी है। ये रिजर्व वर्ड्स होता है, कीवर्ड्स का मतलब होता है रिजर्व वर्ड्स। ये टोटल 32 है c language में, कैर इंट वगैरह ये डेटा टाइप भी है, लेकिन कीवर्ड्स भी है। ऐसे टोटल लिस्ट आती है उसकी, तो जो लिस्ट आती है उसमें ये सारी चीजें आ जाती हैं। कीवर्ड्स इन सी ऐसी लिस्ट होती है। ये देखो ऑटो ब्रेक केस कैर, अब ये कलर इन्होंने ऐसे खाली अच्छा दिखने के लिए लिखा हुआ है, कलर का कोई संबंध नहीं है। तो कॉन्स्ट है, continue, default, go to, if, int, long, register, short, ये सब हमें देखने हैं आगे। रजिस्टर टाइप, ओ डेफ, अच्छा ये ऐड हुआ है, मुझे लगता है कितने हो गए टोटल, एक दो तीन चार पाँच छः सात, चौदह सत्रह इक्कीस चौदह अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस, अच्छा ठीक है।
टाइप डेफ है ये, टाइप डेफ है, ये गलत है, यहाँ पे ओ नहीं आएगा, टाइप डेफ है वो। Switch struct static size of signed unsigned, ये सारे कीवर्ड्स हैं, वोलेटाइल और वाइल। डू, डू भी है क्या? हाँ है ना। तो ऐसे कीवर्ड्स हैं, ये रिजर्व वर्ड्स हैं। रिजर्व वर्ड का मतलब जानते हो क्या? अगर आप मेमोरी बनाते हो, देखो इंट एक्स लिखते हो, आप इंट इफ नहीं लिख सकते, मेमोरी का नाम इफ नहीं रख सकते, मेमोरी का नाम फॉर नहीं रख सकते। क्यों? रिजर्व है ना वो, उनका यूज और किसी काम के लिए नहीं होगा। ये है रिजर्व वर्ड्स। तो ये जो बत्तीस वर्ड्स हैं वो रिजर्व करके रख लिए गए हैं, आप मत छूना उनको किसी और काम को करने के लिए। हाँ आपको फॉर लिखना ही है ना, तो कैपिटल में लिख दो, ये चलेगा, ये अलग मीनिंग ही बदल गया। स्मॉल कैपिटल दोनों में तो फर्क होता है। तो याद रखना रिजर्व वर्ड्स ये होते हैं, टोटल thirty two. C plus plus में फोर्टी एट होते हैं, पाइथन में थर्टी सिक्स होते हैं, जावा में फिफ्टी फोर होते हैं। वो एक आधे आगे पीछे बढ़ते हैं, किसी को हटाते हैं, कोई बढ़ जाता है, तो वैसे होता है, अपडेट आता है तो चेंज होता है। बुक की इंफॉर्मेशन, बुक का आईडी, बुक की प्राइस और ऑथर नेम, ऐसे मुझे स्टोर कराना है। तो मैं लिख देता हूँ int book ID, B ID लिख दूँ क्या? अच्छा अंडरस्कोर लगा देता हूँ। Book ID, book price, float, float में ले लेते हैं बुक प्राइस, बस दो ही रखते हैं, जाने दो, छोटा एग्जांपल ले लेते हैं, इतना ही रखना है, स्टोर कराना है हमें। तो अगर आपको बनाना है एक ब्लॉक तो लिखना पड़ेगा struct book B one comma B two, दो दो बना दिए। क्या आप इंट एक्स कॉमा वाई नहीं लिखते थे? लिखते ही थे। वैसे ही book B one comma B two भी लिख सकते हो, तो ऐसा भी लिखा तो कोई अलग चीज नहीं है। हाँ दो अब बड़े बड़े ब्लॉक्स बन गए, बड़े बड़े मतलब कितने बाइट के बने होंगे आप बताओ, बताओ। बी वन कितने बाइट का है, बी टू कितने बाइट का है, बोल दो चलो। एट बाइट का है बी वन और एट बाइट का है बी टू, फोर फोर का नहीं है। अच्छा मैंने आ, ये अलग अलग बताया क्या? फोर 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 ऐसा बोल रहे हो क्या? अच्छा दस ब्लॉक होते तो four four one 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 two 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 ऐसे बताते आप। मैंने टोटल साइज पूछी थी। ठीक है, आपको समझ में आना चाहिए, ये जरूरी है। आप कैसे जवाब दे रहे हो ये, हाँ ये भी गलती कर रहे हो, आप जवाब नहीं दे पाते, आपको आंसर आता है, बोलना कैसे होता है ये नहीं पता होता, हम जवाब नहीं दे पाते। मैंने आपको बोला है कि आपको मूवी देखनी है, बताया है ये टास्क स्टार्टिंग के लेक्चर्स में कि सब टाइटल वाले कंटिन्यू एक ही मूवी को दस बार देखो, एक ही को मूवी याद कर डालो।
जिसमें शब्द हैं कंटिन्यूअसली, कुछ समझ में आपको आ रहा है, कुछ ना कुछ बोला जा रहा है, कंटिन्यूअस देखो आप, दस बार देखो, बीस बार देख लो, मूवी याद कर लो। जब आप एक मूवी पूरी याद कर लोगे, जैसे हम बहुत सारी मूवीज के डायलॉग्स याद कर लेते हैं, कभी-कभी हम वैसा बोलते भी हैं, किसी के साथ बात करते हैं तो हमारे मुंह से वो डायलॉग निकल जाते हैं, आपको भी पता है। तो अगर आप इंग्लिश मूवीज भी देख लेते हो दस बार पंद्रह बार, पूरी की पूरी दो घंटे में कितनी बातें होती हैं और आपको पूरे डायलॉग्स याद हो जा रहे हैं, तो फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है, फिर आप बोल पाओगे। मैं इसलिए बोल रहा हूँ, ये बहुत सबसे आसान तरीका है, इससे आसान कोई तरीका ही नहीं है। क्लास लगवाओगे इंग्लिश स्पीकिंग का कुछ नहीं होता। अभी जो बच्चे करते हैं उनसे पूछ लेना, आपको नहीं पता होता। मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। मेरे पास बहुत सारे आते हैं क्लास वाले कि हमको एक सेशन लेने दो ना जिसमें हम इंग्लिश स्पीकिंग वगैरह का करते हैं, और भी आते हैं ऐसे लोग, मैं नहीं बोल देता हूँ डायरेक्टली कि नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, हम अच्छा पढ़ाते हैं। ऐसे भी आते हैं, कार्ड देते हैं कि अगर किसी ने क्लास लगवाया तो बीस परसेंट आपका, ऐसे भी करते हैं। हम कभी किसी को ये नहीं करते। बहुत सारे सर के पास भी आते हैं तो बोलते हैं कि हमारे यहाँ अगर आप स्टूडेंट भेजोगे, आपके यहाँ तो डेटा साइंस नहीं है, आपके यहाँ पे डॉट नेट नहीं है, तो वो क्या है, वो माइक्रोसॉफ्ट वाला एक आता है बी, बहुत मतलब ऐसे अलग अलग कोर्सेज हैं जैसे अज्योर है वगैरह जो हम नहीं पढ़ाते, वो आप करा सकते हो, आप भेज सकते हो हमारे पास, लेकिन हम लोग नहीं भेजते। जो अच्छा होगा मैं उसके पास सजेस्ट कर दूंगा, लेकिन ऐसे नहीं करता, उसमें आपका ही नुकसान है। और हम बोल देते हैं, आप वो ये भी बोलते हैं कि हम बेस्ट पढ़ाएंगे, फिर भी मैं वो एक बार आए थे, मैंने बोला था अगर आप बेस्ट पढ़ाते भी हो तो मैं भेज दूंगा बच्चों को, लेकिन मुझे परसेंटेज की बात मत करो, मुझे परसेंटेज नहीं चाहिए कोई भी उसके। तो लेकिन फिर नहीं चला, वो क्लास भी बंद हो गया। तो अलग-अलग ऐसे रहते हैं क्लासेस वाले, वो अपने अपने तरीके से मार्केटिंग करते हैं, किसी से टाई अप करते हैं ऐसे। यहाँ तक लिखा मैंने बी वन बी टू। ये जो है बुक आईडी, बुक प्राइस, और ये वाला ब्लॉक है बुक आईडी, बुक प्राइस। ये इंट टाइप का है, ये float टाइप का है, ये इंट है, ये float है, ये फोर बाइट का है, ये भी फोर बाइट का है, और ये है struct बुक टाइप का। सिर्फ बुक टाइप का मत बोला करो, struct बुक बोला करो। struct keyword लग चुका है तो struct बुक टाइप का है। अब बात आती है रखने की, चलो डायरेक्ट रख दूं क्या, बी वन के बी आई डी में रख दिया जाए, बुक आईडी है वन, बी वन के आ, बुक प्राइस में रख दिया जाए, प्राइस है बुक की one twenty three point five zero. हाँ अभी कौन बचा, बी टू बच गया। बी टू के बुक आईडी में रख दिया जाए टू, बी टू की बी प्राइस जो है वो है eighty one point five zero बस। लेकिन मुझे तो प्रिंट भी कराना है, तो प्रिंट कराने के लिए प्रिंटफ लिखना पड़ेगा, परसेंट डी लिखना पड़ेगा, क्योंकि आपको ये प्रिंट कराना आईडी और क्या है प्राइस, float टाइप का है ना, परसेंट एफ, फिर परसेंट डी, फिर परसेंट एफ। आप बोलोगे क्यों? अरे अगले बी टू के लिए, ये बी वन के लिए, ये बी टू, अलग से प्रिंटफ लिख सकता था मैं ये होने के बाद, लेकिन जाने दो एक में ही प्रिंट करा दिया। कॉमा, क्या क्या प्रिंट कराना है, सबसे पहले बी वन का B I D comma B one का बी प्राइस, इतना बड़ा नाम रखा। अच्छा अलग अलग ही कर दूं क्या आगे, फिर जगह के वजह से इसको हटा देता हूँ। हाँ ये प्रिंट हो जाएगा और लाइन बदल जाएगी, बैक स्लैश एन से लाइन बदलती है। उसके बाद लिख देता हूँ वापिस से प्रिंटफ, वापिस से percent D percent F, back slash N चाहिए तो दे दो, कॉमा, क्या क्या, परसेंट डी की जगह B two dot B I D comma B two dot B price, बस हो गया। ये आप देख सकते हो। इसको रन कराते हैं, देखते हैं क्या एरर है। हाँ मैंने यहाँ आपको बताया था कि यहाँ पे कंपलसरी सेमीकोलन लगाना पड़ेगा। एरर क्या है वो भी पढ़ते हैं। हाँ यहाँ सेमीकोलन बता रहा है ये, वॉइड के पहले एक्सपेक्टेड सेमीकोलन और ब्रैकेट, दोनों में से कुछ तो मिसिंग है। हाँ अभी रन कराते हैं, तो जब इसको रन कराएंगे देखते हैं क्या प्रिंट करता है, ये आएगा।
हाँ ये है, ये हाँ सही है, बस ये ज्यादा मुझे दिखा रहा है इसलिए क्योंकि मैंने ना डॉट टू नहीं लिखा, मतलब टू चाहिए तो, तो आप लिख सकते हो, बाकी तो पूरा सही है, एकदम सही आ रहा है। आप लिख सकते हो book one information, book one details colon और उसके बाद दिखे, और यहाँ पे लिख देता हूँ यही चीज उठा के बुक टू, स्कैनएफ यूज ही नहीं किया मैंने, डायरेक्ट रखवा दिया ना डेटा, कीबोर्ड से एंटर करवाने का टेंशन ही नहीं रखा। मैंने क्या किया, यहाँ पे देखो डायरेक्ट वन रख दिया, डायरेक्ट 123.5 रख दिया, यहाँ पे टू, स्कैनएफ की जरूरत ही नहीं पड़ी मुझे, ये फायदा हो गया हमारा, नहीं तो स्कैनएफ वगैरह लिखना पड़ता। अब इसको रन किया, देखते हैं क्या आता है। बुक वन डिटेल्स वन, वन ट्वेंटी थ्री, और ये देखो एक गलती और क्या करते हो, ये स्क्रीन है, अब आप ना प्रोग्राम में आ जाते हो, आ गए प्रोग्राम वगैरह, फिर टाइप करने लग जाते हो, आप भूल जाते हो कि आपने आउटपुट स्क्रीन को क्लोज नहीं किया। ये देखो इधर दिख रही है, छुटी हुई है, क्लोज नहीं है। जब आप प्रोग्राम में चेंजेस कर लेते हो वापिस से कुछ, तो आप सोचते हो चलो कंपाइल करें, फिर आप यहाँ पे देखते हो अरे अरे दिख क्यों नहीं रहा है, आप ऐसा सोचते हो, फिर आप इसका फोटो भेजते हो ग्रुप पे, थोड़ा सा भी दिमाग नहीं लगाते आप, तुरंत कुछ भी रहे तुरंत भेजते हो। क्विक सर्विस चाहिए, मतलब आपके भी दिमाग में है कि मैं खुद नहीं दिमाग लगाना चाहता, कोई भी प्रॉब्लम हो मुझे क्विक सर्विस चाहिए, कितनी मिलेगी बताओ। थोड़ा आपको भी सोचना पड़ेगा अगर आपको सीखना है तो, जब आपको लगे बिल्कुल ही नहीं आ रहा है तो की बात अलग है। और दूसरी चीज, जब आपने आउटपुट स्क्रीन क्लोज ही नहीं की तो दूसरी कहाँ से देगा ये, पहले इसको क्लोज करो, यहाँ से आपने इसको क्लोज किया, अब जाके आप दूसरी फिर से कर पाओ, ये मिस्टेक होती है। तो आप इसे लिख सकते हो आ, दोनों को बिना देखे। चलो शुरू करो लिखना बिना देखे। सवाल ये है मेरा कि ये प्रोग्राम है, मेन फंक्शन लिखा हुआ है, ए बी मेमोरीज बनी हुई है, बी लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, इस प्रोग्राम को रन करूं तो क्या प्रिंट होगा? अगर आप बोलते हो प्लस प्लस का मतलब होता है बढ़ना, तो सात अगर है तो आठ बी में जाएगा ही, आठ प्रिंट होगा, यहाँ पे भी आठ होगा। अगर ऐसा बोलते हो आप गलत हो। क्या बोल रहे हो? यहाँ आठ गलत, यहाँ पे आठ नहीं।
हाँ, अब क्या हो गया? ये जो operator आपको दिखाई दे रहा है ना operator, इस operator को बोलते हैं पोस्ट इंक्रीमेंट, क्योंकि प्लस बाद में है इसलिए पोस्ट इंक्रीमेंट। इस operator में क्या हो रहा है, पहले प्लस है इसीलिए प्री इंक्रीमेंट, और इसको क्या बोलते हैं, पोस्ट इंक्रीमेंट। तो होता क्या है इंटरनली, प्री इंक्रीमेंट का मतलब है पहले बढ़, बढ़ा दो ए को, ए में कितना है सात है, बढ़ा के आठ कर दो, फिर बी में डालो, ओके बी में आठ जाएगा इसीलिए आठ प्रिंट होगा। लेकिन यहाँ लिखा है पोस्ट इंक्रीमेंट, मतलब पहले बाद में बढ़ाना, पहले अपना काम कर लो। क्या करना, ए को रख दो बी में, ए में कितना है सात है, बी में रख दिया तो सात ही आएगा, ठीक है। अगली लाइन में ए बढ़ के हो जाएगा कितना एट, तो अगर मैं ए को प्रिंट कराता तो एट ही प्रिंट होता, मैंने ए को नहीं कराया, मैंने बी को कराया। याद रखना पोस्ट इंक्रीमेंट का मतलब होता है अगली लाइन में बढ़ना, तुरंत जगह पे नहीं, उस लाइन में नहीं, अगली लाइन में। तो जब लाइन बदलेगी तो बढ़ जाएगा वो, पहले नहीं बढ़ेगा। पहले क्या होगा, बी में क्या चला जाएगा, जो ए में था, ए में क्या था सेवन था, सेवन चला गया, बाद में ए बढ़ा होगा मैं मानता हूं। अगर ए को प्रिंट कराते दोनों जगह तो दोनों जगह एट प्रिंट होता, इसीलिए मैंने जानबूझ के बी में डाला दोनों जगह। और फिर मैंने आपसे सवाल पूछा, ये प्री इंक्रीमेंट और पोस्ट इंक्रीमेंट की कहानी है, समझे क्या है? तो पहले यहाँ पे चला जाएगा, सारा काम हो जाएगा। A plus plus post increment मतलब बाद में। चलो एक सवाल और है, इसका जवाब बहुत कम लोग दे पाएंगे, ये तो मैंने आपको समझा दिया प्री और पोस्ट। चलो बताओ, int a is equal to minus six, printf, आप बताओगे percent d percent d percent d percent d, इस जगह पे क्या प्रिंट होना चाहिए? कॉमा करके लिख देता हूं, plus plus a, a plus plus, minus minus a and a minus minus. देख सकते हैं आप लोग, plus plus a, a plus plus, minus minus a, a minus minus, इस जगह पे क्या प्रिंट होगा? बहुत कम लोग, मुझे लगता है कि स-, कोई नहीं जवाब दे पाएगा, ऑनलाइन वालों को भी मौका देंगे हम। एक मिनट, ऑनलाइन वाले आप लोग पहले क्वेश्चन देख लो चाहिए तो। कहाँ गया? हाँ इसमें बताया ना, हाँ ये आपके सामने क्या, इधर माइनस फाइव, इधर minus six, minus seven, minus six, ऐसा इनका जवाब है। तुम्हारा जवाब दो।
रख सकते हैं ना, क्यों? नंबर्स कोई भी रखो, प्लस माइनस कुछ भी चलेगा। हाँ तुम बताओ क्या होगा यहाँ पे, और पीछे किसी को क्या लगता है? बोलो लास्ट में तुम चारों पांचों। Minus five, minus five, minus six, और कोई? मतलब पहले ए प्लस प्लस। याद रखना हमेशा जो प्रिंटिंग होती है ना राइट साइड से होती है, पहला रूल है। तो सबसे पहले कौन है? ए माइनस माइनस। तो देखते हैं क्या होता है। ए में कितना है? माइनस सिक्स। यहां लिखा है माइनस माइनस करना है, लेकिन बाद में करना है, पहले प्रिंट कराना है। ए माइनस माइनस, ये कौन सा इंक्रीमेंट है? पोस्ट डिक्रीमेंट है, पोस्ट बाद में माइनस कराओ, पहले प्रिंट करा लो। क्या है? Minus six as it is print होगा। उसके बाद ए के अंदर क्या था? माइनस सिक्स, वो चेंज होके कितना हो जाएगा? माइनस सेवन। माइनस सिक्स है ना, माइनस माइनस करोगे तो क्या होगा? माइनस सिक्स माइनस वन कितना? माइनस सेवन लिखा हुआ है। उसके बाद आगे चेक, यहां लिखा पहले कम कर लो और फिर प्रिंट कराओ। ये क्या प्री डिक्रीमेंट है, प्री पहले कम कर लो, माइनस सेवन में कम कर लो माइनस एट, ठीक है। अब माइनस एट है आपके पास, हमेशा के लिए माइनस एट है। अब लिखा है ए प्लस प्लस, बाद में बढ़ाओ, बाद में प्लस प्लस बाद में देख लो, पहले प्रिंट करा लो, चलो बढ़ा के कितना हो जाएगा? माइनस सेवन। माइनस एट को बढ़ाओगे ना एक से, माइनस सेवन होता है। उसके बाद लिखा है प्लस प्लस ए, पहले बढ़ा लो, माइनस सेवन में एक बढ़ाओगे कितना? माइनस सिक्स। इसको एक बार टर्बो सी में चलाएंगे। Minus six minus eight minus six minus, मैं पहली बात तो दिखा देता हूं आपको हमारा जो रिजल्ट है, हो सकता है आप लोग सही हो, कुछ कहा नहीं जा सकता। Minus six minus eight minus eight और माइनस सिक्स है, ये गलत है यहाँ पे, मतलब आप भी सही हो सकते हो, अभी चला के हम देखेंगे। टर्बो सी सॉफ्टवेयर ओपन करता हूँ जो मैं प्रॉपर एग्जैक्ट रिजल्ट देगा।
File new files file save as save as बहुत लोग नहीं करते डॉट सीपीपी एक्सटेंशन रहने देते हैं, इसलिए गलत हो जाता है। प्री इंक्री डॉट सी और यहाँ पे वॉइड मेन से प्रोग्राम शुरू होगा। गेट सी एच तो लिखना ही पड़ेगा तो यहाँ पे गेट सी एच लिख देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे क्या लिखें हम? इंट और मेमोरीज बनानी है ना मुझे। तो एक क्या था अपने इसमें? माइनस सिक्स था ना? ओके क्लियर स्क्रीन लिख देते हैं, ये सॉफ्टवेयर ऐसा है ये कि इसमें क्लियर स्क्रीन भी लिखना पड़ता है। हाँ प्रिंटफ में क्या क्या था याद है? रुको। Percent D percent D percent D percent D comma क्या था? प्लस प्लस ए था। ए प्लस प्लस था, सही है। Minus minus A A minus minus. अच्छा ठीक है, मेमोरी का नाम ए अच्छा हमने एक्स किया है क्या? ठीक है, इसको ए कर दो यार, नीचे ही लिखे होते वैसा। ठीक है अभी ये आपके सामने है, इसको रन कराते हैं। Minus six minus eight minus eight minus six, दो बार माइनस एट है, दो बार माइनस सिक्स है, लेकिन माइनस सिक्स माइनस सिक्स बाद में। अभी हमारा देखते हैं क्या आया था, यही था। तो अगर यही था तो हम सही हैं। आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। एक बार और आपसे पूछने की कोशिश करूंगा, मुझे पता है फिर भी आप गलत बताओगे, सही बोल रहा हूँ, पूछता हूँ, रुक जाओ, इसको क्लोज कर देता हूँ। हाँ तुम लोगों का क्या है? तो ये सब गलत है संजय, तुम्हारा Sanjay Modi, minus six minus eight minus, ये बीच में माइनस एट माइनस एट आएगा। ठीक है, अब और चेक करते हैं यहाँ पे। इसके बाद आ, ये एक एग्जांपल और है। मैं प्राइवेट चैट रखता हूँ अगले लेक्चर से, सब आपस में ही बात करते हो तो ध्यान नहीं देते क्या चल रहा है। ये देखो यहाँ पे एक और सवाल है, इंट एक्स इक्वल टू, आप गलत बताओगे पक्का, ये ऐसा कोई पूछता नहीं लेकिन बता रहा हूं खाली आपको।
ये है x plus plus x, x plus plus, x minus minus, x plus plus, x minus minus. आपके सामने ये एग्जाम्पल है। ऑनलाइन वालों को भी करना है इसे सॉल्व और बताना है कि क्या आएगा। हाँ आ रहा हूँ, लिखता हूँ। Minus seventeen, minus nineteen, minus eighteen, minus nineteen, minus eighteen. ठीक है, ये लिखा तुम्हारा आंसर। हाँ, और किसका है बोलो, चलो तुम। Minus fifteen, minus sixteen, minus sixteen, minus sixteen, minus eighteen. तुम बोलो। हाँ,
Minus twenty,
minus twenty, minus eighteen, हाँ, और कोई अलग है इनसे तो बताना, इन तीनों से अलग हो तो बताना।
minus eighteen, twenty,
और कोई? हाँ बोलो।
Minus seventeen, minus eighteen, minus seventeen, minus eighteen, minus eighteen.
Minus seventeen, minus eighteen, minus seventeen, minus eighteen, minus eighteen. और कोई नहीं? ठीक है, देखते हैं अभी। सबसे पहले लिखा हुआ है x माइनस माइनस, बाद में बढ़ा, अ, कम करना है, बाद में। अभी कितना है वो? माइनस एटीन है, एज इट इज लिखा उसको, हम एकदम प्रॉपर लिखेंगे। यहाँ लिख देता हूँ माइनस एटीन है वो। हाँ, लेकिन कम भी तो कर दिया होगा, अगली बार तक तो हो ही गया होगा, वो हो गया होगा माइनस नाइनटीन, कम करने पे कम हो गया। माइनस अठारह में से एक गए, माइनस उन्नीस, ठीक है। अब लिखा है एक बढ़ा दो, लेकिन बाद में, पहले प्रिंट करा लो, कितना हो,
nine.
ठीक है। यहाँ लिखा बढ़ाना, लेकिन बाद में, ये बाद है, पोस्ट है, पहले कितना है वो, जितना है उतना लिख लिया, अब बढ़ गया, बढ़ने के बाद ये कितना होगा मालूम है? ठीक। यहाँ लिखा बाद में घटाओ, पहले जैसा वैसा ही लिख लो।
हाँ लेकिन अब घटा भी लो। अब लिखा है एक्स प्लस प्लस, लेकिन पहले जितना है उसको प्रिंट करा लो, बाद में बढ़ाओ क्या बाद में, तो एज इट इज लिख लो, फिर बढ़ा दिया तो ये हो जाएगा माइनस अठारह। यहाँ लिखा है माइनस अठारह, पहले बढ़ाओ, माइनस अठारह में एक बढ़ा दोगे तो माइनस उन्नीस, माइनस सेवनटीन। ये जो पहला आंसर था ये सही था, किसने बताया था? गुड, वेरी गुड। बाकी लगभग सबका गलत है और आप लोगों ने कोशिश नहीं की है अच्छे से। ऐसे एग्जाम्पल्स, एक एग्जाम्पल आपको घर पे करने के लिए दे देता हूँ, आपको प्रैक्टिस करनी है। सिर्फ ये जो वैल्यू है ना, यहाँ पे वैल्यू इसको कर देता हूँ माइनस सेवेंटी एट और यहाँ पे कर देता हूँ एक्स माइनस माइनस और यहाँ पे कर देता हूँ माइनस माइनस एक्स। ये सेम, ये आपको करना है होमवर्क, खुद से ट्राई करके देखना क्या आता है, बाद में ना उसको रन करा के देखना क्या आता है। सेम है, थोड़ा सा चेंज किया हुआ। घर पे ट्राई जरूर करना, आज सॉल्व करना, देखना क्या रिजल्ट आता है। ठीक है, चलो फिर बाय सबको, बाकी अगले लेक्चर में देख।